लाइट्स नहीं है यहाँ पर स्टेडियम की रूफ पर लगाई गई हैं लाइट्स ताकि शैडोस का खेल ज्यादा हो नहीं चलिए शुरू करते हैं टर्शोकों से घचा-घच भरा हुआ ये मैदा अब इन्हें सिर्फ अपने बेसिक्स के साथ जुड़े रहना है अगर नीव मजबूत होगी तो पावबले का समय है याने की पाव़फुल क्रिकेट का समय है बल्ले बाजों के लिए बढ़िया गेम कोई रन नहीं बहुती खूबसूरत का वर ड्राइव पॉइंट फिल्डर के हाथ में सीधा ड्राइव कोई रन नहीं यह तो बहुत उची थी गेम लगता है कि बाउंसर की वाड़ एक और डॉट गेम अब दबाव बढ़ता हुआ बल्ले बाजी की ठीम पर यह आउट करार दिया है अंपायर ने चलिए देखते हैं अब यहां क्या होता है जी हां डेसीजन रिव्यू थीजरा अंपायर इनवल्व्ड हुआ हुआ है कि क्वालिटी बोलिंग बिल्कुल स्टम्स के सामने पाए गए लेग बेबोल का डिसेजन गेंदबास के पक्ष में बल्लेबास रन बनाने में विफल तौफे में दे गए अपनी विकेट अगर मैंने ऐसा किया होता तो मैं आपने प्रीज पर आए हैं नए बल्लेबास उम्मीद्य यह है कि टीम प्लान के साथ वो जुड़े रहेंगे और एंकर का रोल अदा करेंगे कोट यह कैच पकड़ा है या मैच पकड़ा है दूसरी गेंद दूसरी सफलता गेंदबास इस ओन रोल थोड़ा सा इनको संभल के खेलना होगा और कोशिश करनी होगी कि अंत तक यह नाबाद रहें बल्ले बाजो ने की है थोड़ी सी संभल के शुरुवात समझ सकते हैं आप कीम के रन एक भी दिया नहीं विकेट यहां चटका दी हाँ सिर्फ रफतार की बात होगी विपक्षी टीम ने ये तै किया है यू विल बी टेस्टेड विद पेस फील प्लेस्मेंट में किया है थोड़ा सा और बदलाव बल्ले बाज सोचने के लिए मजबूर इसे कहते हैं बाउंसर्स का भी बिग डैडी थोड़ा सा स्मेल कीजे लेदर को बेटर सेफ दैन सौरी बल्ले बाज जोखिम उठाएगा नहीं डॉट बॉल पूरी तरह से छका दिया है बल्ले बाज को चतुराई से की है गेंद बाजी बल्ले बाज को रखा है खामोश एक और डॉट गेंद या वप एक और बढ़िया गेंद एक बार फिर रन नहीं फील्ड थोड़ी सी गीली है गेंद हाथ से फिसल रही है लेकिन इन्हों ने पकड़ा कैच को फिसल नहीं दिया मैच को अब कुल साधारन बल्ले बाजी गिफ्ट में दे नया खिलारी मैदान पर अब कोशिश करनी है इनको की अंत तक जमे रहें और टीम को ले जाएं सेफ्टी तक चाबुक, कॉपी बुक, छे रन गेंद के नीचे आए और बहुत पीछे भेजा छे रन के साथ ओवर गया समा और इस गेंद के साथ हुआ ओवर समा बारिश ने डाला है, खेल में खलल, थोड़ा सा करना पड़ेगा इंतसाथ यह हलकी सी बोचार नहीं है, बूंदा बांदी नहीं है, यह तो बहुत जोर से बरसा है, याने की थोड़ा सा समय लगेगा खेल शुरू होने में बारिश रुकी, कवर्ज बाहर, अब तो बारिश आई जरूर लेकिन मैच इतनी देर के लिए नहीं रुका कि डकवर्थ लुइस आकर ओवर्ज में थोड़ी कटोती करें और यह बात सुनके ग्राउड में और इसे कहूँगा मैं रॉक सॉलिड डिफेंस ड्राइव तो बहतरीन था लेकिन फील्डर वहां मौजूद था अगे वाले पाउं को आगे की तरफ बढ़ाया और रक्षाक्मक अंदाज में खेला सटीक लाइन सटीक लेंथ कठिन सवाल बल्ले बास के पास नहीं था जवाब बढ़िया फील्डिंग बल्ले बास के पास रन लेने का मौकण है फील्डर की अच्छी एफट और बढ़िया थ्रो भी सटीक लाइन सटीक लेंथ सम्मान दिया एक अच्छी गेंद को फारवर्ड डिफेंस कंजूस गेंद बास किफायती ओवर आप अपने आगाज से नहीं अंजाम से पहचाने जाते हैं और वही कोशिश करेगा गेंद बास आखरी एक्सेलेंट इनिंग्स नहीं गेंद आज पूछेगी कुछ कठिन सवाल लेकिन इन सवालों का जवाब चाहिए जबर्दस शॉट के साथ एक करारी शुरुआत पहली गेंद पहला चौका इसे आप स्लॉग स्वीट भी कह सकते हैं क्योंकि डीब मेंट विकेट के रीच तो रक्षित हाथ है इस फील्डर के कैच फील्डिंग यूनिट की मदद के चलते मिली एक बड़ी सफलता मिलकुल साधारन बल्लेबाजी गिफ्ट अपनी विकेट नहीं गवानी है यहां इनको तो फिर जस गो बैक तो बेसिक्स बड़िया जज्जमेंट तेज रनिंग बड़िया रंबटोर आप बल्लेबाजो ने विक सिंगल पारी की शुरुवात अच्छे अंदाज में नो फ्लाइंग जोन भूशित कर दीजिए इस मैदान को क्योंकि गेंद गई एक बार फिर हवा में छे रन स्टैंज में बड़िया कैच बल्लेबास को सास भी नहीं लेने दे रहे हैं एक और विकेट अपनी विकेट नहीं गवानी है यहां इनको तो फिर जस्ट गो बैक तो बेसिक्स सही जज्जमेंट का सही नतीजा बढ़िया कैच एक और सफलता पहली गेंद बन गई आख अब इन्हें सिरफ अपने बेसिक्स के साथ जुड़े रहना है कप्तान ने मीडियम पेसर को बुलाया है अटैक पर रंस पर लगाना चाहते हैं लगाम तो गें थमाई है लेक्स पिनर को क्लीन स्वीप है यह और क्लियर भी करेगा फिल्ड को अंडरस्टैंडिंग तो अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर भागने की गती उत्साह भी है विश्वास भी है विकेट बिलने की आस भी है लेकिन अमपायर ने कहा नॉट आउट ग्रेट कैच बैस्मेन की गलती फील्डर की मस्ती मिल गया एक और विकेट तौफे में दे गए अपनी विकेट अगर मैंने ऐसा किया थोड़ा सा इनको संभल के खेलना होगा और कोशिश करनी होगी कि अंथ तक ये नाबाद रहे फील्डर की अच्छी एफट और बड़िया थ्रो भी दो-दो हाथ करने की मंशा से आए है मैदान पर दुक्के के साथ किया है आरम ये गेंद गई है दूर कोसो दूर दे कर जाएगी छेरान तो वो तूफान से पहले की शांती ही थी छे लगाया बल्ले बास में उची तो बहुत गई है लेकिन ज़्यादा दूर नहीं समस्या बल्ले बास के लिए फील्डर का बड़िया थ्रो एक डम स्टम्स के उपर स्टम्स की बतियां जल गई बल्ले बास की बतियां बुझ गई एक के बाद एक और विकेट एक और सफलता क्रीज पर आये हैं नहीं बल्ले बास उम्मीद आई है कि टीम प्लान के साथ वो जुड़े रहेंगे और एंकर का रोल अदा करेंगे फील्डर का बढ़िया थ्रो एक डम स्टम्स के उपर दो-दो हाथ करने की मंचा से आये हैं मैदान पर दुक्य के साथ किया है आरम अब गोल्स दफिंगा अमपारिंग डिसीजन से बल्ले बास फिलकुल ना खुश बियारेस रिव्यू को बाद के लिए संभाल के रखा जा सकता है तौफे में दे गए अपनी विकेट अगर मैंने ऐसा कि दूसरे छोड़ पर लगाता विकेट्स किरती जा रही है उमीद यही है कि ये बल्ले बास शुरुवाती गेंदों को संभाल लेगा मैदान पर नए है जनाब ये पैविलियन से सेट होकर आए है चौके से शुरुवात फील्डर और गेंदबास का अच्छा ताल मेल बढ़िया थ्रो अपील में तो दम था लेकिन अम्पायर ने नकार दिया फील्डर का बढ़िया थ्रो एक दम्स टम्स के उपर दो रन से अपनी गाड़ी को आगे बढ़ाया है थोड़ा सा परिशान किया है गेंदबास को तेज गेंदबास है ये अब देखना ये है कि क्या साथ में थोड़ी स्विंग भी कर सकते हैं स्मैश्ट बल्लेबास सूपर कूल ये शॉट पैसा वसूल छे रन फील्डर भी सिरफ पीछे मुड़ कर देखेंगे छे रन खाते में इस गौन एक दम जड़ में थी ये यॉरकर बल्लेबास को अता पता नहीं था केंद का एक एंड पर सेट बल्लेबास खड़ा है उन्हें जरूरत है अपने नए साथी से पूरी सपोर्ट और क्रीस पे खड़े बल्लेबास के लिए है अब ये फ्री हेट ये चौका नहीं संदेश है चौके से की शुरुवात है वाक खूबसूरत टाइमिंग जबर्दस शॉट गेंद बास के छक्के छुड़ा दिये छक्का जड़ दिया वाड विकेट शुरुवात तो अच्छी थी लेकिन हुआ एक अबरप्ट एंड बढ़ी आपक दूसरे छोड़ पर लगाता विकेट्स किरती जा रही है उमीद यही है कि ये बल्ले बास शुरुवाती गेंदों को संभाल लेगा नामुम्किन से दिखने वाले कैच को मुम्किन बनाया फील्डर ने जबरदस गड़ अंत में मिली एक आसान सी जीत लेकिन सेलिब्रेशन आपको बता रही है कि इस जीत का महत वो पहचानती है ये टीम सामने वाली टीम ने नेस्ता नाबूद कर दिया आपकी टीम को बल्ले बाजो को चकाया भी उनके चके उड़ाए भी गेंद बाज आज था जबर्ड़ाई